हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से dls news चैनल पर। तो आज तारीख हो गई 13 नवंबर 2021, दिन शनिवार, और बात करते हैं आज के मुख्य समाचार और today breaking news के इस अपडेट वीडियो में। नजर डालते हैं देश भर की तमाम बड़ी खबरों पर। आज के अपडेट में चर्चा करेंगे दोस्तों, देश में एक और नए वायरस ने दस्तक दे दी है, जहां अभी तक दोस्तों देश, भारत और दुनिया में कोरोना का माहौल भी खत्म नहीं हुआ। इसी बीच एक और नए वायरस की दस्तक हो जाना बड़े ही खतरे की बात है और सरकार ने इसको लेकर चेतावनी भी जारी की है। इस वायरस का नाम है नोरो वायरस। ये कहाँ, किस राज्य में आया, कितने मामले देखने को मिले, क्या इसके लक्षण है, पूरी बड़ी खबर मैं आपको बताऊंगा विस्तार से। वहीं आम आदमी को एक और बड़ा झटका लगने जा रहा, बिजली महंगी हो सकती है, सरकार ने एक नियम बदल दिया और जिससे आम आदमी की जेब पर सीधा असर पड़ेगा, ये भी बड़ी खबर जानेंगे। वहीं सरकारी बसों में सफर करने वालों के लिए भी नया नियम आ चुका। अब आप रोडवेज वगैरह में सफर करने के दौरान मोबाइल में गाने नहीं सुन पाएंगे तेज आवाज में। कहां ये नियम लागू हुआ ये भी जानेंगे। साथ ही आज के मौसम समाचार, सोना चांदी पेट्रोल डीजल के रेट्स क्या चल रहे हैं ये भी आपको बताऊंगा। विधानसभा चुनाव 2022 वगैरह को लेकर भी कुछ खबरें अपडेट हैं। तो कहने का मतलब कुल मिलाकर के एक एक करके आज की 50 बड़ी ही इंपॉर्टेंट है, यानी कि काम की महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालते हैं फटाफट से। तो बिल्कुल आप बने रहेगा मेरे साथ इस वीडियो में और एकदम पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा। बिना टाइम वेस्ट किए सीधे ले चलता हूं पहले अपडेट में। तो देखिए, भारतीय वैज्ञानिकों ने एक ऐसी डिवाइस विकसित की है जो भूकंप की चेतावनी दे देगी। भूकंप आने के दो मिनट पहले अलर्ट मिल जाएगा और भारत के वैज्ञानिकों के इस आविष्कार से लाखों लोगों की जिंदगियां बचाई जा सकेगी। आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं ने ऐसी टेक्नोलॉजी विकसित की है, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान के वैज्ञानिकों ने। अगली बड़ी खबर देखिए, हबीबगंज railway स्टेशन का नाम अब रानी कमलापति होगा। प्रधानमंत्री narendra modi 15 नवंबर को इसका ऐलान करेंगे। परिवहन विभाग ने केंद्र सरकार को नाम बदलने का प्रस्ताव भी भेजा है। वही देखिए बड़ी खबर, उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल एक्सप्रेस वे पर गरजेंगे भारतीय सेना के लड़ाकू विमान। प्रधानमंत्री narendra modi 16 नवंबर को इनका उद्घाटन करेंगे। वहीं कल ही नई योजना की शुरुआत करते हुए प्रधानमंत्री narendra modi बोले देशवासियों से कि अब अगर आपको bank अधिकारी परेशान करते हैं, अगर आपको कोई bank की सर्विस अच्छी नहीं लग रही है, एटीएम से आपकी कोई परेशानी है, तो तुरंत आप ऐसे शिकायत करें, उस bank पर एक्शन लिया जाएगा। दरअसल बहुत बार हमारी कोई बैंकिंग से संबंधित समस्या होती है, हम bank वालों से कंप्लेन भी करते हैं लेकिन सुनते नहीं है। bank का कोई कर्मचारी बोलता काउंटर नंबर एक पर जाओ, एक वाला बोलता तीन पर जाओ, तीन वाला बोलता वापस एक पर जाओ। आए दिन लोगों की कई ऐसी समस्याएं हमें देखने को मिलती हैं, राइट। तो ऐसे में कल ही प्रधानमंत्री narendra modi की तरफ से RBI यानी कि भारतीय रिजर्व bank ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग देश में नया नियम लागू किया। और अब ऐसे में कुल मिलाकर के आपके bank खाते से संबंधित कोई भी परेशानी है ना, तो हर एक परेशानी का एक ही समाधान मिलेगा। इसके लिए अलग से ऑनलाइन पोर्टल भी बनाया जाएगा और वहीं देशवासियों के लिए एक टोल फ्री नंबर भी जारी किया जाएगा, जिससे आप तुरंत अपनी बैंकिंग कंप्लेंट कर पाओगे। बहुत जल्दी ये टोल फ्री नंबर अनाउंस किया जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से, तो मैं आपको बता दूंगा। अच्छा, वहीं अगली बड़ी खबर देखिए, बस में मोबाइल पर बजाया गाना या वीडियो चलाया तो कंडक्टर आप पर कार्रवाई करेगा और इसके तहत आप पर मुकदमा भी दर्ज हो सकता है।
दरअसल कर्नाटक राज्य में सरकार ने यह नया नियम लागू कर दिया। हाईकोर्ट के आदेश के बाद अब सरकारी बसों में यानी कि रोडवेज वगैरह में सफर करने दौरान आप अपने मोबाइल पर तेज आवाज में गाने नहीं बजा पाएंगे। उल्लंघन करने पर आप पर कार्रवाई की जाएगी। हाईकोर्ट ने लोगों से मोबाइल स्पीकर की आवाज धीमे रखने की गुजारिश भी की है। अगला अपडेट देखिए, कोरोना काल के दौरान छत्तीस प्रतिशत बच्चों के पास इंटरनेट ही नहीं था, ना ही मोबाइल था, तो आखिर ऑनलाइन स्टडी कैसे की जाए? देश में बच्चों की पढ़ाई को लेकर ऑनलाइन में हालात क्या चल रहे हैं, ये बात का बड़ा खुलासा हाल ही में एक स्टडी में देखने को मिला है। वहीं देखिए, विवादित बोल के चलते सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रही है बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत और उनसे पद्मश्री भी वापस लेने की मांग की जा रही है। उनकी गिरफ्तारी की मांग भी उठ रही है। इसके अलावा हाल ही में उन्होंने आजादी को लेकर एक बयान दिया, वो बयानबाजी भी उन पर भारी पड़ी। कंगना रनौत के खिलाफ जयपुर में केस दर्ज हो गया। उदयपुर, जोधपुर, चूरू सहित पांच जिलों में पुलिस से भी शिकायत की गई। UP चुनाव पर बड़ी खबर देखिए, UP के असेंबली इलेक्शन को लेकर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने प्रियंका गांधी से मुलाकात की और आने वाले चुनावों को लेकर चर्चा भी की। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी वाराणसी पहुंचे उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस की तैयारियों का जायजा लेने के लिए। अच्छा, हाल ही में दोस्तों एबीपी सी वोटर की तरफ से एक सर्वे भी सामने आ रहा है और उस सर्वे के मुताबिक उत्तर प्रदेश, पंजाब से लेकर उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर तक आखिर किस राज्य में किस राजनीतिक पार्टी की सरकार बन सकती है, ये एक सर्वे में बड़ा खुलासा हुआ है। अब यहाँ पर मैं आपको ब्रीफ इंफॉर्मेशन फटाफट से बता देता हूं कि किस राज्य में किस राजनीतिक पार्टी को कितने वोट मिल रहे हैं। UP में वापस बीजेपी ही आ सकती है। कुल चार सौ तीन सीटें, जिसमें से बीजेपी के खाते में दो सौ तेरह से दो सौ इक्कीस सीटें जा सकती हैं। यानी कि उत्तर प्रदेश के लोग एक बार फिर से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को ही अगली बार सीएम बनाना देखना चाहते हैं। वहीं पंजाब राज्य में कुल एक सौ सत्रह सीटों में से कांग्रेस के खाते में पैंतीस प्रतिशत सीटें जा सकती हैं और आम आदमी पार्टी के खाते में छत्तीस प्रतिशत सीटें जा सकती हैं। यानी कि इस बार पंजाब में अरविंद केजरीवाल सरकार की आम आदमी पार्टी भारी कंपटीशन में रहेगी। उत्तराखंड राज्य की कुल सत्तर सीटों में से कांग्रेस छत्तीस प्रतिशत सीटें जीत सकती है, बीजेपी इकतालीस प्रतिशत जीत सकती है। यानी कि उत्तराखंड में भी वापस बीजेपी की ही आने की संभावना है। गोवा में चालीस सीटों में से बीजेपी को ही सबसे ज्यादा सीटें छत्तीस प्रतिशत मिल सकती हैं गोवा में भी। वहीं मणिपुर में भी बीजेपी की ही सरकार बनती नजर आ रही है उनतालीस प्रतिशत सीटों के साथ। मणिपुर की बात करें तो यहां पर भी कुल साठ सीटों में से पच्चीस से उनतीस सीटें बीजेपी के खाते में जा सकती हैं और कांग्रेस भी बीस से चौबीस सीटें ला सकती हैं। यानी कि मणिपुर में कांग्रेस और बीजेपी दोनों के बीच कांटे की टक्कर हमें देखने को मिलेगी, कंपटीशन भारी रहेगा। तो ये रहा दो हज़ार बाईस असेंबली इलेक्शन यानी कि विधानसभा चुनाव का सी वोटर सर्वे का नतीजा जो मैंने आपको बता दिया। वहीं इलेक्शन पर और एक अपडेट देखिए, आम आदमी पार्टी ने पंजाब विधानसभा चुनाव के लिए दस उम्मीदवारों की घोषणा भी कर दी है, जो कि सभी मौजूदा विधायक हैं। इनकी लिस्ट भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। भगदड़ के बीच आपकी पहली लिस्ट जारी हुई है। पंजाब चुनाव के लिए दस विधायकों को टिकट दे दिए गए। साथ ही बड़ी खबर देखिए, जल्द ही होगा पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान मध्य प्रदेश में भी। पैंतीस रुपए देकर आप भी नॉमिनेशन उम्मीदवार के रूप में भर पाएंगे। अच्छा, वहीं पश्चिम बंगाल में भी उन्नीस दिसंबर को होंगे कोलकाता और हावड़ा नगर निगम के चुनाव। राज्य चुनाव आयोग ने तारीखों की घोषणा कर दी है। उन्नीस दिसंबर को मतदान होंगे और बाईस दिसंबर को मतगणना का प्रस्ताव दिया, जिसे चुनाव आयोग ने हरी झंडी दे दी है। अच्छा, देश में बढ़ रही महंगाई पर बड़ी खबर देखिए, रिटेल महंगाई दर अक्टूबर में बढ़कर चार दशमलव चार आठ प्रतिशत हो चुकी है। सितंबर में आईआईपी में तीन दशमलव एक प्रतिशत का उछाल देखने को मिला, यानी कि पिछले महीनों की तुलना में अक्टूबर के महीने में खाने पीने की चीजें थोड़ी बहुत और ज्यादा महंगी हुई है। महंगाई पर मैंने आपको कल नाइट में dls news के ऊपर एक वीडियो भी बताया था शाम को कि दोस्तों हालिया की एक रिपोर्ट में इस बात का भी बड़ा खुलासा हो रहा है कि नए साल 2022 में कपड़े, शराब और इलेक्ट्रिक सामान समेत कई सारे आइटम्स जो हैं वो 10 प्रतिशत तक महंगे हो सकते हैं। कंपनियों का कहना है कि कच्चे माल में बढ़ोतरी के चलते ग्राहकों से रेटें अब बढ़ानी पड़ेगी। अच्छा, वहीं टेक न्यूज के तहत अपडेट देखिए, व्हाट्सएप भी एक नया अपडेट लेकर आ रहा है और उसमें आपको एक नया फीचर मिलेगा और वो ये कि लास्ट सीन स्टेटस आप उन्हीं को दिखा पाएंगे जिन्हें आप दिखाना चाहते हैं। कम्युनिटी फीचर पर भी काम चल रहा है। कहने का मतलब व्हाट्सएप में अभी अगर आप लास्ट सीन को हिडन कर देते हो तो कोई भी बंदा आपका फ्रेंड लिस्ट जो है वो नहीं देख सकता कि आपने व्हाट्सएप लास्ट टाइम कब ओपन किया था, राइट। लेकिन अब आप सेलेक्टेड पर्सन के लिए इस फंक्शन को ऑन ऑफ कर पाओगे, पर्टिकुलर आप चाहते हैं उन उन लोगों के लिए, है ना। अगली बड़ी खबर देखिए दोस्तों, कोरोना वायरस के बीच एक और खतरनाक वायरस देश में दस्तक दे चुका है जिसका नाम है नोरो वायरस। और अभी तक फिलहाल भारत के केरल राज्य में ये एक और संक्रामक नोरो वायरस ने दस्तक दे दी है और उसके बाद केरल राज्य सरकार ने लोगों के लिए इस वायरस को लेकर नई गाइडलाइंस, नए नियम भी जारी किए हैं। दरअसल इंग्लैंड से यह नोरो वायरस फैला। अभी आजकल इंग्लैंड के कई शहरों में noro virus, winter vomiting virus भी इसका नाम है, इसके तेजी से फैलने की खबरें सामने आ रही है। लेकिन बड़ी ही दुख की बात है कि ये भारत में भी दस्तक दे चुका है। नोरो वायरस के लक्षणों की बात करें तो इस वायरस से संक्रमित होने के बाद व्यक्ति के पेट और आंतों में सूजन आ जाती है, गंभीर उल्टी होती है और दस्त जैसे लक्षण भी इसके शामिल हैं। नोरो वायरस स्वस्थ लोगों पर बहुत असर नहीं डालता है, लेकिन छोटे बच्चों, बुजुर्गों और अन्य गंभीर बीमारियों से जूझ रहे लोगों के लिए यह वायरस खतरनाक हो सकता है। यह संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने से या संक्रमित स्थान को छूने से भी एक दूसरे के व्यक्ति में ट्रांसफर हो सकता है, यानी कि कोरोना की ही तरह यह वायरस भी बहुत ज्यादा सेंसिटिव है, संक्रामक है। यहाँ तक कि यह वायरस संक्रमित व्यक्ति के मल और उल्टी के जरिए भी फैल सकता है। इस वायरस के लक्षणों में मैंने आपको बताया खास दस्त, पेट दर्द, उल्टी, जी मचलाना, तेज बुखार, सिर दर्द और शरीर में दर्द होना, ये नोरो वायरस के कुछ सामान्य लक्षण है। वहीं देश के एक्सपर्ट्स, विशेषज्ञों का यह कहना है कि अधिक दस्त या उल्टी से शरीर में पानी की कमी हो सकती है, जिससे कई और जटिलताएं भी बढ़ सकती हैं। केरल में स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी गाइडलाइंस में कहा गया है कि जो लोग नोरा वायरस से संक्रमित हैं उन्हें घर पर ही आराम करना चाहिए और इसके अलावा ओआरएस और उबला हुआ पानी पीते रहें। खाना खाने से पहले और शौच करने के बाद हाथों को अच्छी तरह से धोएं। जो लोग जानवरों के संपर्क में आते हैं उन्हें भी विशेष ध्यान देने की जरूरत है। नोरो वायरस से बचाव के लिए पेयजल स्रोतों को स्वच्छ रखें, यानी कि पीने का पानी बिल्कुल साफ सुथरा छान करके पिएं, हो सके तो गर्म करके वापस ठंडा करके पिएं और वहीं खाने पीने में भी अच्छी आदतों को अपनाएं। तो ये तो नोरो वायरस से संबंधित लक्षण और बचाव के उपाय मैंने आपको बता दिए। सावधान रहें, सतर्क रहें। कोरोना से संबंधित कुछ और इंपॉर्टेंट न्यूज भी है, मैं आपको थोड़ा आगे बताऊंगा। फिलहाल देखिए अगली बड़ी खबर कि श्री कृष्ण जन्मभूमि मामले पर सुनवाई नहीं हो पाई और अब 24 नवंबर को इस केस पर वापस अगली सुनवाई होगी। वहीं देखिए देव दीपावली के मौके पर भी श्री राम आएंगे प्रयागराज, 5 लाख दीपों से स्वागत की तैयारियां चल रही है। योगी सरकार ने इस तरह का खास प्लान भी बनाया है। दरअसल अयोध्या में इस बार दिवाली के मौके पर भी दीपोत्सव इतना धूमधाम से और इतना भव्य हुआ कि Guinness book of world record में नाम दर्ज हो गया, राइट। और अब दीपावली के बाद उत्तर प्रदेश प्रयागराज में 19 नवंबर को एक देव दीपावली नाम का त्योहार मनाया जाता है और इस मौके पर गंगा और यमुना नदियों के संगम स्थल पर तकरीबन 5 लाख दिए जलाए जाएंगे और सजाया जाएगा। ये भी नजारा वाकई में बहुत ही रोमांचक और अमेजिंग देखने मिलेगा। साथ ही देखिए यश राज फिल्म अब ओटीटी में बिजनेस करने के लिए खर्च करेगी 500 करोड़ रुपए का निवेश। वहीं Bihar के 3.5 लाख टीचर्स को नीतीश सरकार ने बड़ा तोहफा दिया है। नए साल 1 जनवरी 2022 से ही लाखों टीचर्स को 15 प्रतिशत बढ़ी हुई सैलरी मिलेगी। इसका भी रास्ता सरकार ने क्लियर कर दिया। वह देखिए, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की रीढ़ की हड्डी की सर्जरी हुई, ऑपरेशन हुआ और उसके बाद उनको सर्जरी वार्ड से नॉर्मल वार्ड में लाया गया। डॉक्टरों ने कहा कि हालत उनकी फ़िलहाल स्थिर है। हम जल्द उनके स्वस्थ होने की कामना करते हैं। अच्छा खबरों का सिलसिला तो चालू रहेगा। फ़िलहाल वक्त हो चुका आज के मौसम समाचार जानने का। देखिए, मौसम विभाग का कहना है कि देश के कई हिस्सों में पाँच दिनों तक भारी बारिश का अलर्ट है। राजधानी Delhi एनसीआर में धुंध जारी रहेगी। वहीं तमिलनाडु, चेन्नई में बारिश को लेकर आईएमडी ने वापस रेड अलर्ट ले लिया है। उड़ानों की लैंडिंग फिर से शुरू हो गई है। यानी कि अब तमिलनाडु, चेन्नई वगैरह में भी हालात धीरे धीरे वापस नॉर्मल होने की पोजीशन में है। संपूर्ण भारत का आज तेरह नवंबर दो हज़ार इक्कीस का मौसम पूर्वानुमान आखिर क्या कहता है? आपको बता दो, अगले चौबीस घंटों के दौरान मौसम विभाग की चेतावनी के मुताबिक तटीय आंध्र प्रदेश, तटीय उड़ीसा, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं तमिलनाडु, दक्षिण आंतरिक कर्नाटक, तटीय कर्नाटक वगैरह, यहाँ पर भी आपको मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। और तमिलनाडु और छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में तेलंगाना, गंगीय पश्चिम बंगाल, आंतरिक उड़ीसा और झारखंड के भी अलग अलग स्थानों पर बारिश की संभावना है। अच्छा प्रदूषण पर देखिए Delhi में हालात क्या चल रहे हैं। कोविड नाइन्टीन के बाद अब Delhi की जहरीली हवा भी लोगों को वर्क फ्रॉम होम करने के लिए मजबूर करेगी। यानी कि दोस्तों, Delhi में प्रदूषण का लेवल इस हद तक बढ़ चुका है कि अब तो Delhi सरकार ने भी लोगों को अगले दो दिन तक घरों से बाहर नहीं निकलने की सलाह दी है। दो दिन हालात काफ़ी गंभीर रहने वाले हैं। प्रदूषण का लेवल पीएम 2.5 तक बढ़ गया, जो कि फेफड़ों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान देता है अगर इतने प्रदूषण में हम सांस भी लेते हैं तो। UP लखनऊ में भी देखिए पंद्रह साल से पुराने वाहनों को पाबंदी लगाने की तैयारी चल रही है। प्रदूषण को रोकने के लिए यही कदम उठाया जा रहा है। अच्छा वहीं पेट्रोल डीजल के प्राइस की बात करें तो देख सकते हैं, नए रेट्स तो जारी हो चुके हैं, वो मैं आपको बताऊँगा, लेकिन देश में एक शहर ऐसा भी है जहाँ पर सतहत्तर रुपए लीटर डीजल मिल रहा है, पेट्रोल बरासी रुपए लीटर मिल रहा है। दरअसल पोर्ट ब्लेयर नाम की जो एक जगह हमारे देश में है, ये एक इंडिया में ही सिटी है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के अंदर, जहाँ पर पेट्रोल डीजल इतना सस्ता मिलता है। और बाकी अभी देश के अलग अलग शहरों में पेट्रोल डीजल का रेट लिस्ट क्या चल रहा है तो आप स्क्रीन पर टेबल में देख सकते हैं। ओके, और अब अपन नज़र डालते हैं कोरोना से संबंधित कुछ बड़ी खबरों पर। देख सकते हैं कि दिवाली के बाद राजधानी Delhi में फिर से कोरोना का माहौल बढ़ने लगा है। चौबीस घंटों में बासठ नए मामले देखे गए, उन्नीस दिन बाद दो लोगों के जान जाने की खबर है। यानी कि Delhi में इस नवंबर के महीने में पहली बार कोरोना से मौत होने की खबर सामने आई है। चौबीस घंटों में दो लोगों की जान गई, संक्रमण की दर भी डबल हुई, बासठ नए मामले सामने देखने को मिले हैं, जो कि नवंबर के महीने में कोरोना से पहली मौत देखने को मिली है राजधानी Delhi में। वहीं एक राहत की बात यह भी आ रही है कि जनवरी दो हज़ार बाईस से ही बच्चों का टीकाकरण भी देश में शुरू हो जाएगा। दो से सत्रह साल तक के बच्चों को कोरोना का टीका पहले लगाया जाएगा। इस तरह की तैयारियाँ भी जोरों शोरों पर चल रही है और अगर टीका का मेकिंग प्रोसेस अगर वाकई में कंप्लीट हो जाएगा तो जनवरी दो हज़ार बाईस में बच्चों के लिए भी कोरोना वैक्सीन लगना शुरू हो जाएगी। वहीं देखिए, चाइना की एक वैक्सीन पर बड़ी ही चौंका देने वाली रिसर्च सामने आई है। कहीं ना कहीं चाइना का टीका फीका नजर आना भारत के टीके के सामने, क्योंकि कोविड डेथ पर रिसर्च में एक सच सामने आया और वो ये कि टीका लगाने के बाद जितने भी लोगों की मौत हुई ना, उनमें तिहत्तर प्रतिशत लोग तो यानी कि लगभग तीन चौथाई लोग जो हैं वो चाइनीज वैक्सीन लगवाए हुए थे।
आईसीएमआर की स्टडी के मुताबिक टीका लगवाने के बाद कोरोना संक्रमितों में सिर्फ जीरो दशमलव चार प्रतिशत लोगों की ही मौत हुई भारत में, क्योंकि टीके के बाद मौत की आशंका बेहद कम हो जाती है और इसलिए सरकार टीकाकरण को प्रोत्साहित कर रही ज्यादा से ज्यादा, राइट। और वहीं देखिए एच वन बी वीजा को लेकर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने बड़ा फैसला लिया और इससे लाखों इंडियन प्रोफेशनल्स के लिए खुशखबरी भी होगी, क्योंकि इस वीजा के नियमों को आसान कर दिया, सरल कर दिया और ये लोग आसानी से अब अमेरिका में जॉब भी पा पाएंगे। अच्छा, इंडियन railway की तरफ से भी रेल यात्रियों को बड़ी राहत दी गई है। railway ने खत्म किया ट्रेनों का स्पेशल स्टेटस। महामारी से पहले के किराए पर चलेगी सत्रह सौ ट्रेनें, यानी कि कोरोना महामारी के चलते जितनी भी ट्रेनों का किराया बढ़ाया गया था ना, तो देश भर में हजारों ट्रेनें जो अब वापस पहले वाले किराए पर ही चलेगी, यानी कि railway का किराया अब थोड़ा और कम हो जाएगा कोरोना के बाद, है ना। अच्छा, साथ ही बड़ी खबर देखिए, दो छात्रों के लिए दोबारा नहीं करवा सकते नीट परीक्षा। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट का फैसला पलटते हुए ये कहा कि दो स्टूडेंट्स जो कि परीक्षा देने में चूक चुके थे, लेकिन उनके लिए वापस परीक्षा आयोजित करवाना ये थोड़ा प्रोसेस कॉम्प्लिकेटेड हो जाता दो लोगों के लिए, और इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले को बदल दिया। अच्छा, वहीं देखिए एक गजब की नौकरी, बिजनेसमैन ने महिला को फेसबुक खोलने पर थप्पड़ मारने की नौकरी दी है। नौ साल से इस तरह का सिलसिला चल रहा है। दरअसल ये हमारे भारत के ही एक उद्यमी है, यानी कि बिजनेसमैन है, इनका नाम है मनीष सेठी। इनकी एक बहुत गंदी आदत है कि इनको फेसबुक चलाने की बहुत ज्यादा लत है, एडिक्टेड है। तो इसके लिए इन्होंने एक महिला को हायर किया और कहा कि जब भी मैं काम करूँ ना कंप्यूटर पर, तब मेरे पास बैठे रहना और जैसे ही मैं फेसबुक खोलता हूँ मेरे को एक तमाचा मार देना। तो इनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है, यहाँ तक कि एलोन मस्क ने भी इनके वीडियो पर रिएक्ट किया है। मतलब देखिए क्या बड़ी ही अजीब जॉब है इस महिला की, अमेजिंग, राइट। अगली बड़ी खबर देखिए, लश्कर ए तैयबा शिमला railway स्टेशन को बम से उड़ाने की धमकी मिली, हिमाचल प्रदेश में अलर्ट जारी किया गया है। वहीं राजस्थान में जो एक सौ तिहत्तर बजरी माइन से खनन काम को बंद कर दिया। खान विभाग ने नदियों के पांच किलोमीटर तक के दायरे में बजरी निकालने पर रोक लगा दी है, पट्टे तुरंत कैंसिल करने के आदेश भी जारी कर दिए। दरअसल कल ही कोर्ट की तरफ से राजस्थान में जो चार सालों से बजरी पर बैन था उसको तो खोल दिया गया, लेकिन इस नियम के साथ खुलेगा अब ये जो अभी मैंने आपको बताया। अच्छा, वहीं देखिए उन्नीस नवंबर को साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। छह सौ साल बाद चांद का यह ग्रहण इस बार खास संयोग में लगेगा। यह ग्रहण न सिर्फ भारत में दिखाई देगा बल्कि अफ्रीका, पश्चिमी यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिक महासागर और भारत समेत दुनिया के कई देशों में इस चंद्र ग्रहण का अनोखा नजारा आपको देखने मिलेगा। अच्छा, वहीं कल ही शुक्रवार था तो बॉलीवुड के अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान ने एनसीबी के दफ्तर में अपनी दूसरी हाजिरी दी है। जेल से छूटने के बाद उनको यह आदेश दिया गया कि हर शुक्रवार आप एनसीबी के ऑफिस आकर के मिलोगे, अटेंडेंस दर्ज करानी। तो प्रेजेंट लगवाने के लिए आर्यन खान दूसरी हाजिरी पर गए। अच्छा, यमुना नदी का सफेद जाग अब विदेशी मीडिया में भी छा रहा। हालात आखिर कब तक सुधरेंगे? ये जो आप तस्वीर देख पा रहे होंगे ना दोस्तों, ये सफेद जाग नदियों में बन रहे हैं, गंगा यमुना वगैरह में। क्यों बन रहे हैं? पोल्यूशन, यानी कि प्रदूषण बहुत ज्यादा फैलाया जा रहा है नदियों वगैरह में, कई तरह के केमिकल्स, ऑयल का लीक हो जाना और भी बहुत सारे रीजन हैं, कोई एक दो कारण नहीं है। और ये सीन भारत के नदियों की तस्वीरों के ये हालात जो है विदेशी मीडिया में भी कल देखने को मिले, जो कि भारत के लिए बड़ी ही शर्मनाक बात है। अच्छा, वहीं देखिए दोस्तों, पटना के एम्स में नींद पर एक बड़ा शोध हुआ कि बिना म्यूजिक देर से नींद आई, जबकि अच्छी नींद चाहिए आपको तो चार सौ हर्ट्ज पर आप भीनी भीनी आवाज में, मधुर आवाज में म्यूजिक यानी कि गाने सुन सकते हैं, तब आपको और अच्छी नींद आएगी, गहरी नींद आएगी, जल्दी नींद आएगी। खेल समाचार पर अपडेट देखिए, न्यूजीलैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज के लिए टीम इंडिया ने बड़ा ऐलान करते हुए पहले चरण में रहाणे को कप्तानी का फैसला दिया, दूसरे चरण में विराट कोहली वापस लौटेंगे। साथ ही देखिए, पंजाब के मुख्यमंत्री चन्नी जी ने ऐलान करते हुए कहा कि दिल्ली हिंसा के तिरासी आरोपियों को दो दो लाख रुपए की मदद की जाएगी पंजाब सरकार की तरफ से। दरअसल मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने दिल्ली हिंसा के आरोप में गिरफ्तार किए गए तिरासी आरोपियों को दो दो लाख रुपए की वित्तीय सहायता देने का ऐलान किया और उनका कहना है कि मतलब जो जो छब्बीस जनवरी के दौरान संयुक्त किसान मोर्चा ने दिल्ली में ट्रैक्टर रैली निकाली थी ना, तो उसी के सिलसिले में ये घोषणा की गई है। अच्छा, वहीं देखिए, प्रधानमंत्री narendra modi एक घंटे पंद्रह मिनट तक जनजातीय महासम्मेलन में भाग लेने जा रहे हैं। पंद्रह नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस पर मध्य प्रदेश भोपाल में आयोजित होने जा रहा है महासम्मेलन और इसमें PM Modi भी हिस्सा लेंगे। अच्छा, वहीं देखिए, गुजरात में सड़क किनारे नॉनवेज की दुकानों पर अब बैन लग चुका है। दरअसल प्रशासन के अधिकारियों ने यह निर्देश दिया कि जो भी मांसाहार यानी कि नॉनवेज वगैरह की दुकानें हैं उनको अब सड़क से थोड़ा दूर रखा जाएगा। वहीं देखिए, उत्तर प्रदेश लखनऊ में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह बोले कि रक्षा उत्पादन में प्राइवेट क्षेत्र के लिए जल्द ही केंद्र सरकार की प्रोत्साहन योजना भी देखने को मिलेगी। अच्छा, साथ ही खबर है कि देखिए आईफोन एक्स में यानी कि आईफोन टेन जो आता है उसमें यूएसबी टाइप सी पोर्ट लगा करके आईफोन को नीलामी पर डाल दिया, जो कि चौसठ लाख रुपए में बोली लग गई। सैन फ्रांसिस्को के रहने वाले एक युवक ने यह कर दिखाया है। अच्छा, वहीं टाटा नेक्सॉन और किया सोनेट को टक्कर देने के लिए स्कोडा कंपनी भी अपनी नई एसयूवी को जल्द ही मार्केट में लॉन्च करने जा रही है। कंपनी ने इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट भी कर दिया। वहीं देखिए, रिलायंस jio के मोबाइल के बाद अब आपको jio का लैपटॉप भी देखने को मिलेगा। मीडियाटेक प्रोसेसर और एंड्रॉइड इलेवन ओएस के साथ jio बुक नाम से लैपटॉप देखने को मिल रहा है। ऑनलाइन मीडिया के मुताबिक इसके स्पेसिफिकेशंस भी लीक हो रहे हैं। इसमें आपको एच डी रिजोल्यूशन वाली स्क्रीन, चार जीबी रैम, चौसठ GB on board storage, four G L T, H D M I, WiFi, Bluetooth connectivity वगैरह ऑल फीचर्स आपको इस लैपटॉप में देखने को मिलेंगे। वहीं देखिए दोस्तों, मिर्जापुर में वायु प्रदूषण से बच्चों का शारीरिक विकास रुक रहा है। टीबी, कैंसर जैसे रोग भी बच्चों में देखने को मिल रहे हैं। चार साल में सात बच्चों की जान जाने की भी खबर है। तो Bihar में इस तरह के हालात चल रहे हैं, बड़ी ही दयनीय स्थिति है। अच्छा, वहीं राजधानी दिल्ली में दस प्रतिशत तक शराब महंगी हो चुकी है। सरकार ने इसको लेकर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। हाल ही में जो नई आबकारी नीति दो हजार इक्कीस बाईस लागू हुई शराब के लिए, उसी के तहत रेटें महंगी हुई है। अच्छा, बिजली महंगी होने जा रही है। सरकार ने नया नियम लागू करने की तैयारी भी कर ली है, जिससे आम आदमी की जेब पर असर पड़ेगा। तो दरअसल इसके पीछे वजह यह है कि देश में हमारे अभी पहले से ही पावर सेक्टर का तो बुरा हाल है। आपको पता होगा कि सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में भी बिजली की कटौतियां कितनी हमें देखने को मिली, राइट। और भारत बड़े पैमाने पर कोल आयात करता है, यानी कि कोयले से देश में बिजली बनती है। और ऐसे में लाजमी है कि जब इंटरनेशनल मार्केट में फ्यूल का प्राइस बढ़ेगा तो पावर जनरेटिंग कंपनियों की भी लागत बढ़ेगी। और कोल क्राइसिस की घटना के बाद पावर मिनिस्ट्री ने ऑटोमेटिक पास थ्रू मॉडल को लेकर भी निर्देश जारी कर दिए हैं। और ऐसे में कहने का मतलब अगर कुल मिलाकर के इंटरनेशनल मार्केट में कच्चे तेल, फ्यूल कॉन्ट्रैक्ट वगैरह की रेटें बढ़ती है ना, तो जाहिर सी बात है हमारे देश में भी बिजली वगैरह महंगी हो जाएगी। तो उम्मीद है आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news का अपडेट वीडियो आपको जानने मिला होगा। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि नए साल दो हज़ार में फरवरी का महीना कितने दिन का होगा? 28 दिन या उनतीस दिन का कमेंट करके बताइए। जो लोग इसका सही जवाब इस वीडियो के नीचे कमेंट में देंगे ना, वो रैंडमली सेलेक्ट होने पर आप हमारी dls news टीम की तरफ से जीत सकते हैं एक शानदार सरप्राइज गिफ्ट, जो कि गिव अवे के रूप में आप तक पहुंचा दिया जाएगा। इसी के साथ ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर, और आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा देना ताकि आपको रोजाना के ताजा अपडेट्स और काम की खबरें तुरंत आपके मोबाइल पर मिलती रहेगी। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।